MMS news 24 में मैं फरीद खान आपका स्वागत करता हूँ। आज हमारे साथ एक ऐसी हस्ती मौजूद हैं जो मराठी फ़िल्मों के साथ साथ एक कला के जो क्षेत्र है, संगीत का क्षेत्र है, उस क्षेत्र में पूरी दुनिया में जानी जाती हैं। हमारे साथ मौजूद हैं Shubhangi Gokhale जी, जिन्होंने कई सालों तक हिंदी फ़िल्मों के साथ साथ मराठी फ़िल्मों, नाट्य कला, अनेक क्षेत्रों में, लेखन के क्षेत्र में भी उन्होंने मेहनत की है और आज हमारे साथ वो देवास में मौजूद हैं pndit Kumar gandhrv जन्म शताब्दी समारोह में। सबसे पहले तो स्वागत है आपका मैम।
धन्यवाद।
मैम ये बताएँ कि आज एक आप कला के क्षेत्र से जुड़े हैं और आज जो फ़िल्मों का जो दौर चल रहा है वहाँ पे जे आपने तो कई ऐसे मोहन जी के साथ आपने समय बिताया, आपने कई नाट्य किए, लेकिन आज पूरा दौर चेंज हो चुका है। तो आप एक सीनियर कलाकार हैं और ये सब चीज़ें देखकर चेंज होते हुए कैसा लगता है आपको?
थोड़ा सा दुख होता है क्योंकि पुराने ज़माने का सारे गाने हमें याद रहते हैं। उसका जो म्यूज़िक M to M one कुछ भी सुने तो भी छोटा बच्चा भी पूरा गाना गा लेता है। तो गीतकार हैं, म्यूज़िशियंस हैं और गायक है, गायिका हैं, वो उसमें बिल्कुल डेप्थ थी बहुत, शब्दों में भी। तो आ, मतलब आज चार लाइनें होने के बाद और आप थिएटर से बाहर जाने के बाद आपको कुछ याद नहीं रहता, न गाना न धुन न कुछ भी। तो बहुत कैजुअलनेस जो आ गई है वो थोड़ा दुखी करती है।
अच्छा, जैसे बताएँ कि आज जैसे आपने जो बिल्कुल कहा, लेकिन क्लासिकल म्यूज़िक के नाम पर भी आज लोग मतलब पूरी तरह से उसका रूप चेंज कर चुके हैं। मतलब कुमार जी का देख लें या रजब अली खान साहब का देख लें या अपने पंडित जसराज भीमसेन जोशी जी, मतलब मतलब इस तरह का जो म्यूज़िक जो था, मतलब क्लासिकल म्यूज़िक जो था, लेकिन आज उसका पूरा स्वरूप चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है।
भीम भीमसेन जी।
ऐसा क्यों हो रहा है?
हाँ, मतलब कई जगहों पे ज़रूर चेंज हो रहा है और यूथ बहुत जल्दी, बहुत ही जल्दी स्टेज पे आ रहे हैं। ये मेरा बिल्कुल विनम्र वैसे कहना है कि थोड़ा सा और तालीम, क्योंकि हमारे जो आपने जो नाम लिए बड़े-बड़े हस्तियों के, उन्होंने सालों तक अपने गुरुगृह में सेवा की और आराधना की, तपस्या की, तब जाके ऐसा सोना बाहर आया। तो मुझे लगता है कि थोड़ी जल्दी हो रही है और थोड़ा अ, इतनी मतलब लोगों में भी पेशेंस नहीं रहा है कि रागदारी पूरे सुने, तो थोड़ा सा थिरकता फड़कता ऐसा संगीत सुनने का मन करता है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। ये ये आदत लगनी ही चाहिए लोगों को कि पूरा संगीत क्या है, कैसे है, रागदारी है, फिर उसके अलग-अलग प्रकार हैं।
फिर ठुमरी दादरा ये चीज़ आती है। अब महफिल शुरू होते ही आप ठुमरी कुछ गाते हैं या तो तो वो ठीक नहीं है, पूरा होना चाहिए।
अच्छा, जैसे जो नए जो कलाकार आते हैं, मतलब चाहे अपने फिल्मों में देख लें या टेलीविज़न पर देख लें, वहाँ पर भी एक जो स्वरूप की बात करें तो पूरी तरह से धीरे धीरे, जैसे आपका हमेशा देखा दुपट्टे में या अपनी साड़ी में, और एक जो रूप चेंज है आजकल जो सोशल मीडिया का युग जो चल रहा है रील्स बनाने का, उसमें कुछ भी मतलब करते हैं, तो आप एक सीनियर कलाकार हैं, हर तरह का अपने क्लासिकल हो म्यूज़िक हो या अपने कला का क्षेत्र हो अपना अभिनय का, वहाँ पर हर जगह आपकी कहीं ना कहीं एक उपस्थिति है, तो इसको किस रूप में देखती हैं आप?
हम्म। नहीं, बहुत सच में बहुत अचरज लगता है मुझे कि ये सोशल मीडिया और रील्स ये जो चक्कर है ये मतलब एक सेकंड के लिए भी नहीं रुकता है अपने मन में। लेकिन बहुत वायरल जिसको बोलते हैं और इसका उपयोग लोग खाली एक फ़िल्म का एक डांस करेंगे घर में तो किसी को ये नहीं सोचता है कि मुझे ये चित्र आता है, मैं चित्र निकाल के दिखाता हूँ, या तो बच्चे वो करें। तो ये मुझे लगता है कि स्कूलों में थोड़ी बहुत ही लोग बच्चे सीखते हैं, लेकिन कॉलेजेस में कुछ चीज़ें अब कंपलसरी करनी पड़ेगी कि तुमने शास्त्रीय गायन सुनना चाहिए, अच्छा चित्र चित्रकला क्या होती है, सारे से वाकिफ़ रहना चाहिए।
जी।
तो ये बहुत थिल्लर ऐसी चीज़ है, मतलब ये उटपटांग चीज़ें हैं।
जी।
तो ये यूथ जब करता है तो ख़राब लगता है, लेकिन शास्त्रीय संगीत इसीलिए बहुत सामने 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 आना चाहिए उनके, तो ये ऐसी अजीब सी चीज़ें करने का उनका मन नहीं करेगा।
अच्छा, जैसे अपने एक बिल्कुल शास्त्रीय संगीत की बात करें तो शास्त्रीय संगीत को लोग यूट्यूब पर या अनेक माध्यमों से सुनना काफ़ी पसंद करते हैं, लेकिन जो महफिल हैं आज भी सूनी होती हैं, तो इन महफिलों को बढ़ावा देने के लिए <laughs> आपका क्या मैसेज है?
नहीं, मेरा तो मैसेज है कि जैसे आज कलापिनी जी ये कर रही है कि कुमार जी ने जो जो संचित रखा है हमारे लिए और भुवन जी है, ये सारा धरोहर संभाल के और उस उसमें पूरे भारत भर के गाय, आज आज का आप समारोह देखें, कल उसकी वो संपन्न होगा, लेकिन उन्होंने चुन चुन के सबके छोटे बड़े बुज़ुर्ग सब इसमें इस शास्त्रीय संगीत की गंगा में उन्होंने ला के रखा है, तो इसका आनंद ले सब लोग। और वो अपने तरफ से कितना कोशिश करेंगे, हर गांव जा रही है वो, हर गांव ये लेके, तो लोगों ने उपस्थिति, मुझे लगता है कि यूथ आ रहा है वापस, क्योंकि मैंने एक महफिल में देखा कि कई मीलों से पंद्रह बीस बच्चे आए थे सैक्स लगा के, तो मुझे बहुत अच्छा लगा।
जी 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 जी
तो होप्स तो है, कहीं नहीं जाएगा ये, ये इस मिट्टी का संगीत है, ये कहीं नहीं जाएगा।
जी जी जी
यूट्यूब पे तो आने दो और आने दो, तो लोगों को समझेगा कि कभी तो लगे कि हम प्रत्यक्ष जाके देखें।
जी जी। अच्छा, जैसे आपने मिट्टी की बात कही तो जो हिंदुस्तान के जो मिट्टी के बच्चे हैं उनके लिए क्या मैसेज है आपका?
बस अपनी मिट्टी मत भूलना। बहुत मतलब इस मिट्टी, ये मिट्टी की सौगंध है, ये दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी। मैं खुद को बहुत भाग्यशाली समझती हूँ कि मैं भारतवासी हूँ और हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत मेरे देश का है।